हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। तीस में से जो सबसे ज़्यादा प्रश्न देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के सत्रह से अठारह क्वेश्चन, और पाँच से जो छः क्वेश्चन रहेंगे वो रहेंगे हिंदी के, और बाकी जो बचे वो रहेंगे जीके के। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और तीस में से आपका स्कोर कितना रहा ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। ये जो प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा है इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके बाद बात करेंगे जो कल का प्रश्न था उसकी। प्रश्न है, अभी तक आपने उत्तर तब तक वो लिख भी दिया होगा। पवित्र तीर्थ स्थल तालेश्वर किस नदी के संगम पर स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है। तालेश्वर, सरयू और कटिपानी गाड़, काली नदी और कटिपानी गाड़, कोसी और गरुड़ गंगा, या फिर गौरी और शारदा। एक तालेश्वर अल्मोड़ा वाला भी है, तालेश्वर ताम्रपत्र, और ये अलग है जो कि है पिथौरागढ़ वाला। तो इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। बढ़ते हैं आगे की तरफ। कल का जो प्रश्न था उत्तराखंड का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो लगभग लगभग सभी ने सही उत्तर दिया है। बाल सभा के बारे में भी बताऊंगा कि बाल सभा जो क्वेश्चन था उसमें उन्नीस सौ उनतीस दिया हुआ था, लेकिन फिर मैंने भी उसमें ध्यान नहीं दिया था, लेकिन बाल सभा उन्नीस सौ पैंतीस है। अभी क्वेश्चन दिखाऊंगा आपको बाल सभा वाला। तो लगभग लगभग सभी ने उत्तर दे, दे सही दिया है। और सबसे जो बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान है, तेईस नब्बे वर्ग किलोमीटर है। फूलों की घाटी का सतासी दशमलव पाँच, ये सब लगभग लगभग सभी ने लिखा हुआ है। तो इस तरह से भी प्रश्न एग्जाम में बन सकता है, क्योंकि छह राष्ट्रीय उद्यान और यहीं से किसी न किसी एग्जाम में जरूर आपको हर एग्जाम में लगभग लगभग देखने को क्वेश्चन मिलते हैं। ये जो यहाँ पर प्रश्न था कल का जो आखिरी प्रश्न था, पर इसका सही उत्तर तो सही था, बाल सभा सत्य प्रसाद रतूड़ी, ये भी सही है, लेकिन यहाँ पर ये उन्नीस सौ उनतीस क्योंकि इसी में लिखा हुआ है तो ये उन्नीस सौ पैंतीस होगा, ये उन्नीस सौ पैंतीस होगा। और जो इसका ये सकलाना पट्टी में इसका गठन किया गया था, सकलाना पट्टी के उनियाल गांव में जो कि है टिहरी में बाल सभा का गठन, तो इसका सही उत्तर उन्नीस सौ पैंतीस होगा। बाकी ये बा-, बालकुमार चरित्र का निर्माण करना और बालकुमार देशभक्ति, ये सब ये दोनों सही थे। बढ़ते हैं दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला प्रश्न है, अनामदास का पौधा उपन्यास के रचयिता हैं माखनलाल चतुर्वेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सोहनलाल द्विवेदी या फिर महा-, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो सभी द्विवेदी द्विवेदी दिए हुए हैं, लेकिन ये चतुर्वेदी भी यहाँ पर दिए हुए हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये सिलेबस में भी है और हजारी प्रसाद द्विवेदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी से आपको और जो याद रखना है, एक तो पहली बात तो ये उपन्यास है, उन्नीस सौ तिहत्तर में इनको दिया गया था साहित्य अकादमी, उन्नीस सौ तिहत्तर में इनको दिया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार। जो एक इनका निबंध है वो है आलोक पर्व, आलोक पर्व निबंध के लिए इनको दिया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ तिहत्तर में हजारी प्रसाद द्विवेदी को। तो जो भी सिलेबस में तो उनको पढ़ना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। जैसे उपन्यास एक तो ये अनामदास का पौधा हो गया, और बाण भट्ट की आत्मकथा, ये भी इनका उपन्यास है, बाण भट्ट की आत्मकथा।
बाणभट्ट की आत्मकथा और ये अनामदास का पौधा, ये महत्वपूर्ण है। बाकी जो एग्जाम में पहले आता कि अशोक के फूल किसके हैं, तो वो भी इनका निबंध है, अशोक के फूल और शिरीष के फूल वो भी इन्हीं का है, अशोक के फूल, शिरीष के फूल, ये भी सब इन्हीं का है। और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को आदिकाल नाम दिया था, यानी कि आदिकाल को आदिकाल संज्ञा, आदिकाल की संज्ञा दी थी, आदिकाल नाम दिया था, वो भी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही दिया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनामदास का पौधा, Hazari Prasad Dwivedi, option number C. विधा की रचना आएगा तो एग्जाम में तो उपन्यास है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का, हिंदी वर्तनी का मानकीकरण किस वर्ष में प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ उनसत्तर या फिर सत्तर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। हिंदी वर्तनी का मानकीकरण उन्नीस सौ सड़सठ में और मानक देवनागरी वर्णमाला, मानक देवनागरी वर्णमाला ये उन्नीस सौ छियासठ में। जैसे राजभाषा अधिनियम कब अस्तित्व में आया, राजभाषा अधिनियम संशोधन कब हुआ, जैसे अस्तित्व में आया उन्नीस सौ तिरसठ में, संशोधन हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में। तो इसी तरह से ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, हिंदी का, हिंदी वर्तनी का मानकीकरण ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सड़सठ में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, श्लेष अलंकार होता है। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है, श्लेष अलंकार होता है शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार या फिर उपयुक्त में उपयुक्त सबसे अलग, यानी कि इनमें से कोई नहीं इस तरह का। तो श्लेष अलंकार जो होता है ये होता है हमारा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा शब्दालंकार। बाकी अलंकार से शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार, ये तीन तरह के होते हैं। जो श्लेष अलंकार है सिर्फ ऐसे श्लेष है, और किसी एग्जाम में पूछ दिया अनुप्रास है, उपमा है, रूपक है, सिर्फ सिर्फ एक एग्जाम में आया था कि अनुप्रास है, ऑप्शन यही थे, अर्थालंकार, शब्दालंकार, उभयालंकार, इनमें से कोई नहीं इस तरह का। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। श्लेष मैंने आपको बताया शब्दालंकार है, अनुप्रास वो भी कौन सा है, तो वो भी श्लेष अलंकार है। और यमक, जैसे कनक कनक ते सौगुनी आपने बहुत ज़्यादा इसको पढ़ा होगा, अनुप्रास, यमक और श्लेष, इन तीनों जो है शब्दालंकार में, क्योंकि तीन ज़्यादा महत्वपूर्ण है तो इन्हीं को याद रखिए, ये हो जाएंगे शब्दालंकार में। अर्थालंकार में, क्योंकि शब्दालंकार में बहुत कम है, अर्थालंकार में सबसे ज़्यादा है। जैसे उपमा हो गया अर्थालंकार में, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, रूपक अलंकार का सम्राट कहा जाता है जैसे तुलसीदास को, और उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा, तो ये हो जाएंगे अर्थालंकार में, ज़्यादातर अर्थालंकार में। पर जो श्लेष अलंकार में जो महत्वपूर्ण है, जैसे एक तो श्लेष है, शब्दालंकार में श्लेष हो गया, अनुप्रास हो गया, यमक हो गया, तो यहाँ से प्रश्न बनने के चांस रहते हैं। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। अभी तक आप दोस्तों आपने सभी तक लिख भी लिया होगा, क्योंकि इस तरह से तो याद रहेगा नहीं, अभी आपने सुन लिया, फिर अगले दिन आप वीडियो देखेंगे तो फिर या कहीं देखेंगे क्वेश्चन तो फिर आपको याद नहीं रहेगा, क्योंकि इसलिए आपको लिखना बहुत जरूरी है। अगर आपको नहीं आता, आता तो अच्छी बात है।
अगला क्वेश्चन है, खेत रहना मुहावरे का अर्थ है युद्ध में शहीद होना, कानूनी विवाद से जमीन का बच जाना, जमीन बिक जाना या फिर जमीन खरीदना। इसका सही उत्तर हो जाएगा जमीन खरीदना तो नहीं, क्योंकि खेत रहना कुछ तर्कसंगत तो लग नहीं रहा है। जमीन बिक जाना, कानूनी विवाद से जमीन का बच जाना, खेत रहना, जिन्होंने ये सोचा है तो आप बिल्कुल गलत हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा खेत रहना, युद्ध में शहीद होना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। खेत रहना, युद्ध में शहीद होना, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में देखने को मिल सकता है। ये मुहावरे आप ज़्यादा रट नहीं सकते, समझ के आधार पर भी कर सकते हैं ज़्यादातर अगर मुहावरे, क्योंकि क्योंकि मुहावरे भी बहुत हैं, पर आपको पढ़ना जरूरी है। अगला है काफ़ी में, काफ़ी में कौन सा विशेषण है? ये, ये आपको इसमें से विशेषण पहचानना है और यहाँ से प्रश्न आता है निश्चित परिमाणवाचक विशेषण, अनिश्चित परिमाणवाचक, अनिश्चित संख्या, निश्चित संख्या। इसमें आपको ऑप्शन देख के लग रहा होगा कोई संख्या की बात हो नहीं रही, दो ढाई अपूर्णांक से अनिश्चित कोई संख्या तो दी नहीं हुई है, निश्चित संख्या भी नहीं है, काफ़ी निश्चित परिमाण भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर होगा अनिश्चित परिमाणवाचक, क्योंकि काफ़ी, काफ़ी और जैसे इस तरह का जैसे हम कहेंगे कुछ नहीं जैसे कम, वो तो अनिश्चित हो, कुछ जैसे कम कहेंगे जैसे कम, ये भी जैसे इसमें ही आएगा अनिश्चित में, काफ़ी या कम। जैसे कम का उदाहरण किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं, जैसे मेरी चाय में चीनी कम है तो इसमें जो कम है वो क्या है, तो वो ये हो जाएगा जैसे अनिश्चित परिमाणवाचक, ये तो विशेषण। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काफ़ी में कौन सा विशेषण होगा, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। ये जो अगला क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आएगा तो इसमें लगभग लगभग नब्बे प्रतिशत लोग गलती करने वाले हैं, पर आपको नहीं करना है। युगों से चले आने वाले के लिए एक शब्द होगा, अर्वाचीन, युगांत, युगांतर या फिर सनातन। तो जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी सोचा आप बिल्कुल गलत हैं, अर्वाचीन, युगांत एक सब नहीं होगा। इसका सही उत्तर होगा युगों से चल, चले आने वाले के लिए एक शब्द होगा, ये होगा सनातन, ये होगा सनातन। युगों से चले आने वाले के लिए जो शब्द होगा ये होगा सनातन, ऑप्शन नंबर डी होगा बिल्कुल सही। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है, अब उत्तराखंड आ गया है जिसका आप इंतजार कर रहे थे। पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में कहलाता था, बीसा, डोटी और काली कुमाऊं या फिर सीरा। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा डोटी, यानी कि जो नेपाल की बात चल रही है यहाँ पर डोटी नेपाल को कहा जाता था। पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड प्राचीन काल में कहलाता था तो डोटी। तो इस तरह से भी क्वेश्चन एग्जाम में बनता है। सीरा, जैसे डी डी हार्ट को कहा जाता है सीरा, तिकसेन मुनस्यारी को डी डी हार्ट को सीरा, मुनस्यारी को तिकसेन, काली कुमाऊं चंपावत का जो पुराना नाम था काली कुमाऊं, काली कुमाऊं, ये इसका क्षेत्र हो जाएगा पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड जो प्राचीन काल में कहलाता था डोटी, तो नेपाल की यहाँ पर बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत में जीएसटी पारित करने वाला करने वाले राज्यों में उत्तराखंड का स्थान है। ये उत्तराखंड का स्थान कौन सा था ये आपको बताना है, तीसरा, चौथा, छठा या फिर पांचवा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पांचवा था, हमारे राज्य ने पांचवा ये स्थान हो जाएगा पांचवा। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, पांचवा राज्य था। और जीएसटी विधेयक को विधानसभा में कब पेश किया गया था? तो विधानसभा में किया गया था दो मई 2017 को। दो मई 2017 को विधानसभा में पेश किया गया था, पारित किया गया था। और आपको सभी को पता होगा कि एक जुलाई 2017 से इसे पूरे भारत में लागू किया गया। तो ये पांचवा राज्य है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस भाषा में राय बहादुर डॉक्टर पातीराम ने पहली बार गढ़वाल का इतिहास प्रकाशित किया? और जीएसटी जो भी प्रश्न था ऊपर, जीएसटी एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है, तो ये भी एग्जाम में बनता है, जीएसटी किस प्रकार का है, तो अप्रत्यक्ष कर है ये जीएसटी। तो ये जो प्रश्न था कि किस भाषा में राय बहादुर डॉक्टर पातीराम ने पहली बार गढ़वाल का इतिहास प्रकाशित किया, गढ़वाली, कुमाऊनी, हिंदी, अंग्रेजी। तो इसका सही उत्तर अंग्रेजी में, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है झुमड़ा है। बस एक क्वेश्चन आपका बन गया और एग्जाम में ये प्रश्न आ गया। बस इसी तरह से प्रश्न है, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें ही एग्जाम में आती हैं इस तरह की। युवा ग्रह, युवा ग्रह तो भोटियों में होता है, भोटिया जनजाति में। और सामाजिक प्रथा, आभूषण या फिर थारू का नृत्य गीत। तो जिन्होंने आभूषण सोचा बिल्कुल गलत है, युवा ग्रह भी तो नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा थारू में नृत्य गीत। ये थारू का नृत्य गीत है। क्या है? झुमड़ा। झुमड़ा थारू जनजाति उत्तराखंड की सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली है। थारू, थारू का नृत्य गीत है झुमड़ा। और लहचारी भी इन्हीं का ही है, लहचारी, लहचारी जो है इनका नृत्य है। लहचारी थारू जनजाति का नृत्य है और झुमड़ा है थारू जनजाति का नृत्य गीत। अब आप समझ ही गए होंगे यहाँ पर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर था, झुमड़ा है थारू का नृत्य गीत और लहचारी है थारू जनजाति का या थारू का नृत्य। तो ये आपको भी दोनों याद रखने, एग्जाम में प्रश्न बनेगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड का निम्न में से किस हिमालय का अधिकांश भाग वर्ष भर बर्फ से ढका रहता है? ट्रांस हिमालय, मध्य हिमालय, बृहत हिमालय या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बृहत हिमालय। बृहत हिमालय या फिर ग्रेटर हिमालय इसे ही कहते हैं। इसकी जैसे ऊंचाई की बात करें, जैसे नंदा देवी जो ऊंची चोटी है वो इसी में आती है बृहत हिमालय में। इसकी जो ऊंचाई है पैंतालीस सौ मीटर से अड़हत्तर सत्रह, यानी कि नंदा देवी की जो ऊंचाई है तो अड़हत्तर सत्रह मीटर तक। तो ये बृहत हिमालय में है। और ये इसे ही जो बृहत हिमालय है इनको जैसे हिमाद्री किस किसे कहा जाता है, किस हिमालय को कहा जाता है हिमाद्री। तो इस तरह से भी प्रश्न बना था जो स्टेनो का एग्जाम था कि हिमाद्री किसे कहा जाता है, ट्रांस हिमालय, मध्य हिमालय, बृहत हिमालय, इस तरह से प्रश्न बना था। हिमाद्री कहा जाता है ये बृहद हिमालय को, हिमाद्री हिम का अद्री तो हिमाद्री, और इसे उच्च हिमालय भी कहा जाता है, हिमाद्री, उच्च हिमालय, बृहत हिमालय को। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, काली नदी को सबसे अधिक जलराशि प्रदान करने वाली कौन सी नदी है? ये आपको यहाँ पर बताना है। काली नदी को सबसे अधिक जलराशि प्रदान करने वाली कौन सी नदी है? भिलंगना, आप तो भिलंगना ऑप्शन देखते हैं, आप काट दीजिए। भिलंगना टिहरी में बहती है ये, मतलब खत, खतलिंग ग्लेशियर से, तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं। गौरी गंगा, पूर्वी धौली गंगा, सरयू, तो इसमें से सही उत्तर हो जाएगा कौन सा? सरयू हो जाएगा, जो कि बागेश्वर से निकलती है सरमूल झंडी से। ऑप्शन नंबर सी, काली नदी को सर्वाधिक जलराशि देती है। और गौरी गंगा की बात करें कहाँ से निकलती है, तो मिलम ग्लेशियर से निकलती है, जो कि कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ में।
मिलम ग्लेशियर। पूर्वी धौली गंगा कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है गोवन खना ग्लेशियर से, गोवन खना ग्लेशियर। एक क्वेश्चन आपके लिए ये भी होगा कि जो गोवन खना ग्लेशियर कहाँ स्थित है, तो पिथौरागढ़ में, तो ये भी एग्जाम में बन सकता है। गोवन खला ग्लेशियर पिथौरागढ़ में है। मिलम तो खैर आपने इस बारे में पढ़ाई होगा, मिलम के बारे में, वो भी पिथौरागढ़ में, गौरी गंगा यहाँ से निकलती है। अगला क्वेश्चन है, गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्तरीय प्राणी उद्यान की स्थापना कब हुई थी? ये आपको यहाँ पर बताना है। उन्नीस सौ पैंतीस, पिचानबे, पैंतालीस या फिर निन्यानबे। इसका सही उत्तर हो जाएगा गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्तरीय प्राणी उद्यान, ये हो जाएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचानबे, उन्नीस सौ पचानबे। ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ पचानबे में इसकी स्थापना हुई थी। कहाँ है ये? तो ये है नैनीताल में, नैनीताल में है ये। और इसको जैसे कि जैसे इसको नैनीताल चिड़ियाघर भी कहा जाता है, गोविंद बल्लभ पंत इनके नाम पर रखा गया है। गोविंद बल्लभ पंत उच्च स्तरीय प्राणी उद्यान नैनीताल में है उन्नीस सौ पचानबे में, और नैनीताल चिड़ियाघर भी इसको कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तराखंड सरकार ने बायोमास ऊर्जा उत्पादन निधि को कब मंजूरी दी? 26 अप्रैल 18 और 15 अगस्त 2018, 2 अक्टूबर 2018, 25 दिसंबर 2018। अगर एग्जाम में आता है तो अच्छा क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर हो जाएगा 26 अप्रैल 2018 को उत्तराखंड सरकार ने बायोमास ऊर्जा नीति को मंजूरी दी थी। और इसमें जैसे कि डेढ़ सौ मेगावाट तक बिजली उत्पादन का इसमें वो लक्ष्य रखा गया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बायोमास ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा नीति उत्पादन नीति, ये 26 अप्रैल 2018 को, तो ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में आधुनिक चाय फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई है? ये आपको यहाँ पर बताना है। उत्तराखंड में आधुनिक चाय फैक्ट्री कहाँ स्थापित की गई है? कौसानी, बद्रीनाथ, केदारनाथ, मुनस्यारी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कौसानी में है ये आधुनिक चाय फैक्ट्री, हरिनगरी चाय फैक्ट्री। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कौसानी। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, Kumaon motors owners union limited की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये भी और कब हुई थी ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। Kumaon motors owners union limited की स्थापना रामनगर, टनकपुर, पंतनगर, काठगोदाम। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही, काठ गोदाम में, काठ गोदाम में। हालांकि टनकपुर में भी शाखा है इसकी। इसका सही उत्तर हो जाएगा काठ गोदाम में स्थापना हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस में। उन्नीस सौ उनतालीस में पहले हुई थी इसकी स्थापना Kumaon motors owners union limited की स्थापना। मैंने पहले क्यों कहा? क्योंकि उन्नीस सौ उनतालीस में, फिर दो साल बाद 1941 में जी एम ओ यू, यानी कि यहाँ पर गढ़वाल लगा दीजिए, मोटर्स ऑनर्स यूनियन लिमिटेड, ये 1941 में कोटद्वार में, कोटद्वार पौड़ी में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ये Kumaon motors owner unit limited कहाँ है? काठगोदाम में उन्नीस सौ उनतालीस, और Garhwal motors owners union limited 1941 Kotdwar Pauri. तो दोनों आपको याद रखने। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने, औरंगजेब ने, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन राज्यों को, औरंगजेब ने दक्षिण में जिन राज्यों को विजित किया था वे थे अहमदनगर, बीजापुर, बीदर एवं बीजापुर, गोलकुंडा एवं अहमदनगर या फिर बीजापुर एवं गोलकुंडा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बीजापुर एवं गोलकुंडा को औरंगजेब ने विजित किया था, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। औरंगजेब की मृत्यु भी एग्जाम में आई थी, सत्रह सौ सत्रह में इसकी मृत्यु हुई थी औरंगजेब की, और इसको जिंदा पीर भी कहा जाता था, जिंदा पीर। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसने प्रसिद्ध चिटगांव शस्त्र चिटगांव शस्त्रागार धावे को आयोजित किया था? लक्ष्मी सहगल, सूर्य सेन, बटुकेश्वर दत्त या फिर जे एम सेनगुप्त। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बटुकेश्वर दत्त, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व की ओर कौन सा एक सही क्रम है? तो ये अच्छा क्वेश्चन है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, कौन सा सही क्रम है? मैकाल, सतपुड़ा, महादेव, छोटा नागपुर। तो लगभग लग, इसमें छोटा नागपुर तो लगभग सभी ने ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है, सभी में लास्ट में दे रखा है। इसका सही उत्तर हो जाएगा छोटा नागपुर तो है। छोटा नागपुर कहाँ है? जैसे छोटा नागपुर है ये छत्तीसगढ़ और झारखंड में। मैकाल ये भी एमपी में है, महादेव ये भी, सतपुड़ा ये भी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Satpura, Mahadev, Maikal और छोटा नागपुर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। छोटा नागपुर को भारत का रूह या खनिज इस हृदय की संज्ञा दी गई है। इसका अगला क्वेश्चन है, एच टी टी पी का पूर्ण रूप है। ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कंप्यूटर से प्रश्न इस तरह से फुल फॉर्म में। एच टी टी पी का फुल फॉर्म आपको बताना है। Hyper text transfer protocol, hyper text transition protocol या फिर हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोग्राम, इनमें से आपको बताना है। अभी तक आपने इसका उत्तर सही सोच लिया होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, hyper text transfer protocol. तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। सीधे सीधे आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा ये प्रश्न एक नंबर के लिए। अगर आता है तो आपके चेहरे पर अलग ही स्माइल होगी, क्योंकि एक नंबर इसमें आपका पक्का हो जाएगा। एच टी टी पी ये बिल्कुल याद रखेगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर दिवस दिए हुए हैं और इनमें से आपको कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ से कोई ना कोई दिवस किसी न किसी एग्जाम में जरूर बन जाता है एक नंबर के लिए। कई बार एक नंबर के लिए जैसे अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, जल दिवस, इस तरह से भी एक नंबर के लिए बनते हैं। यहाँ पर तो आपको सुमेलित नहीं है, ये आप यहाँ पर बताना है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च बिल्कुल सही है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को। विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी, ये भी बिल्कुल सही है। विश्व कुष्ठ निवारण दिवस 30 जून, ये भी बिल्कुल सही है। विश्व जल दिवस, भले आपको विश्व कुष्ठ निवारण दिवस ना आता होगा, पर विश्व जल दिवस यहाँ पर 22 अप्रैल दिया तो ये 22 मार्च होना चाहिए था ना, 22 मार्च, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को, विश्व जल दिवस 22 मार्च को, क्योंकि विश्व कैंसर दिवस तो आपको आता होगा 8 मार्च से आता होगा, जल दिवस तो आता होगा, लेकिन कुष्ठ निवारण माना किसी को नहीं आता है, तब भी आपने जल दिवस से इस, इसका उत्तर सही से पहचान लिया होगा, क्योंकि विश्व जल दिवस 22 मार्च और 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है, विश्व जल दिवस 22 मार्च, 22 अप्रैल पृथ्वी दिवस।
अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े खाड़े, विश्व के सबसे बड़े खारे रेगिस्तानों में से एक कच्छ का रण भारत के किस राज्य में स्थित है? सिंपल इतना याद रखिए कि कच्छ का रण, तो ये आपको भली भांति पता होगा, कच्छ का रण गुजरात, असम, तेलंगाना, मध्य प्रदेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा गुजरात में, क्योंकि आयोग हर बार बदल बदल के इस तरह के क्वेश्चन देता है, तो ये इस तरह के, तो कच्छ का रण सिंपल था कि कच्छ का रण कहाँ है, तो गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, ये भी बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, सीधे सीधे एग्जाम में प्रश्न ये बनता है ये, भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था, प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, या फिर सीधे सीधे प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, सीधे इतना ही लिखा होगा कि पुस्तक किसकी है, या फिर भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था, या फिर दोनों लिखे होंगे इस तरह से भी एग्जाम में, क्योंकि हिंदी इंग्लिश ये आपको बताना है, तो अच्छा प्रश्न है ये। Shriman Narayan, sir M Visvesvaraya, M N Roy, Manvendra Nath Roy या फिर जे पी नारायण, जयप्रकाश नारायण। इसका सही उत्तर हो जाएगा sir M Visvesvaraya, option number C, Bharat के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था, planned economy for India, sir M Visvesvaraya, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर इसको कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ से उत्तराखंड शुरू हो गया है, फिर बीच में और क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, report on Kumaon and Garhwal पुस्तक के लेखक हैं एटकिंसन, हैमिल्टन, फ्रेजर या फिर अजय राव। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा report on Kumaon and Garhwal Fraser. Fraser की है, डब्ल्यू फ्रेजर की, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, कालू तड़ागी किसका सेनापति था? ये सेनापतियों से भी क्वेश्चन आता है। कालू तड़ागी सेनापति किसका था? पुरुषोत्तम पंत, रुद्रचंद, सोमचंद, भारतीचंद। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कालू तड़ागी, ये था सोमचंद का। ये जो ऑप्शन नंबर ए है पुरुषोत्तम पंत, ये रुद्रचंद ऑप्शन सी में है, तो रुद्रचंद का सेनापति था पुरुषोत्तम पंत, पुरकू पंत, ये ये हो जाएगा रुद्रचंद का। और तो कालू तड़ागी सोमचंद का, इन, इनसे भी क्वेश्चन आता है। नीलू नीलू कठायत भी रहा एक प्रसिद्ध सेनापति नीलू कठायत, वो था गरुड़ ज्ञानचंद का, गरुड़ ज्ञानचंद का नील, नीलू कठायत। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। इसका क्षेत्र हो जाएगा सोमचंद कालू तड़ागी, इसका सेनापति था सोमचंद का, और सोमचंद ने चंद्र राजवंश की स्थापना की थी, चंपावत में आया था सबसे पहले। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरासी में अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल के समर्थन में आयोजित सभा की अध्यक्षता किसने की थी? हरिप्रसाद टमटा, बुद्धि बल्लभ पंत, लक्ष्मी देवी टमटा या फिर सदानंद सनवाल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अठारह सौ तिरासी में अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल की अध्यक्षता किसने की थी? तो बुद्धि बल्लभ पंत। तो option number C, Ilbert bill ये रिपन के समय आया था, क्योंकि अठारह सौ तिरासी के समय यही था, तो रिपन के समय आया था, तो ये भी बन सकता है। और अल्मोड़ा में इल्बर्ट बिल के समर्थन में आयोजित सभा की अध्यक्षता की थी बुद्धि बल्लभ पंत ने, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बाघ पट्टी क्या है? आपको बताना है बाघ पट्टी क्या है। एक परंपरागत खेल, बाघ पकड़ने का पिंजरा, वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर बाघ पट्टी क्या है, एक खेल है, परंपरागत खेल, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। ये भी एग्जाम में बनता है प्रश्न, बाघ पट्टी एक परंपरागत खेल।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी स्थान पर सैन्य छावनी नहीं है? तो ये आपको बिल्कुल बताना है। सैन्य छावनी की बात करें तो नौ है और नगर निगम आठ है। अब इनमें से क्योंकि आठ जगह, जैसे नौ जगह और उनमें से उठा के यहाँ पर चार दे दिया, तीन दे दिया और जैसे ऑप्शन दे दिया, इनमें से कौन सी एक जगह नहीं है। बद्रीनाथ, चक्राता, रानीखेत, लैंसडाउन। तो बद्रीनाथ में नहीं है क्योंकि आपने भी पहचान होगा चक्राता में है, अठारह सौ छियासठ में चक्राता में, रानीखेत में है, लैंसडाउन में तो है ही है, सबको पता है लैंसडाउन के बारे में कोई नहीं जानता। इसका सही उत्तर हो जाएगा बद्रीनाथ, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। किसी स्थान पर सैन्य छावनी नहीं है तो बद्रीनाथ में नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बद्रीनाथ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में बेलमती चौहान वो तथा हंसा धनाई जानी जाती हैं। महिला सक्रियतावादी के रूप में, जागर गायिका, जागर गायिका में तो बसंती बिष्ट सब, और उत्तराखंड राज्य आंदोलन शहीद के रूप में, या फिर द्रोणाचार्य पुरस्कार में तो हंसा मरनाल ये सब आएंगे। इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य आंदोलन शहीद के रूप में बेलमती चौहान और हंसा धनाई। और ये किस जो है किस में शहीद हुई थी, तो ये ये हुए थे उसमें, इसमें जो हुआ था मसूरी कांड, मसूरी कांड के शहीद हैं। मसूरी कांड जो कि हुआ था दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को, मसूरी कांड दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को, उसमें ये शहीद हुए थे बेलमती चौहान, हंसा धनाई और डीएसपी उमाशंकर त्रिपाठी भी थे उसमें, और धनपत सिंह भी थे और और भी बहुत लोग थे। तो ये बिल्कुल याद रखेगा बेलमती चौहान और हंसा धनाई उत्तराखंड राज्य आंदोलनकारियों के शहीद के रूप में किस कांड में हुए थे। अगली बार माना इस तरह से ना बने किस कांड में शहीद हुए थे, तो ये हुए थे मसूरी, जो कि हुआ था दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये हमारा आखिरी क्वेश्चन होने वाला है। तीस में से स्कोर कितना हुआ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए, जाते जाते एक शेयर भी जरूर करेगा किसी ग्रुप में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नंदा देवी मंदिर के निकट स्थित ताल है। अब इस तरह से प्रश्न बनते हैं क्योंकि सभी को पता है कि ये ताल कहाँ है, वो ताल कहाँ है, पर किसके निकट है, कौन सा, जैसे जैसे बुग्याल है किसके समीप है, इस तरह से कौन सी गुफा किसके समीप है, तो इस तरह से एग्जाम में बनते हैं प्रश्न। या जैसे कोई कुछ भी चीज़, जैसे कौन से ब्लॉक में है, जैसे देवाल ब्लॉक में, जैसे कुछ भी चीज़ें जैसे चमोली की या फिर कुछ भी चीज़ें इस तरह से आजकल बनते हैं प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा नंदा देवी मंदिर के निकट स्थित है? भेंक ताल, लिंगा ताल, सुरवदी ताल, बेनीताल। इसका सही उत्तर हो जाएगा आप सुरवदी ताल। ऑप्शन देखते हैं आपको काटना है इसको। सुरवदी ताल का है, सुरवदी ताल ये जो गांधी सरोवर, ये चौराबाड़ी ताल ये वही है, तो इसका सही उत्तर ये तो होगा नहीं। भेंक ताल, अंडाकार ताल ये रुद्रप्रयाग में, तो दो ऑप्शन आपके कट गए, दो रुद्रप्रयाग के हैं। अब नंदा देवी मंदिर, ये लिंगा ताल भी चमोली में है, बेनी ताल भी चमोली में है। लिंगा ताल जो है ये ये है फुलू की घाटी में, लिंगा की लिंगा ताल है फुलू की घाटी में, तो फुलू की घाटी चमोली में आप सभी को पता है। और नंदा देवी मंदिर के तो एक ही ऑप्शन बता बेनीताल, बेनीताल, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। बेनी नंदा देवी मंदिर के निकट कौन सा ताल है, तो बेनीताल, ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मिलेंगे कल को एक नई धमाकेदार वीडियो में। तो thank you friend, thank you so much, अपना ध्यान रखिएगा।